राज्यवर्धन सिंह राठौर।
भारत आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। आज़ादी के 75 वर्ष देश भर में अलग अलग तरीके से कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक विजन दिया है कि किस तरह से आम आदमी, जनता, यानी जो भारत की जनता है उसके साथ, उसके दिल से जुड़ा हुआ है ये मुद्दा। तो हमारी कोशिश है कि जो जनता से जुड़े हैं, यानी जो उनके जनप्रतिनिधि हैं, उन्हीं से जानने की कोशिश करें कि आखिर 75 वर्षों में भारत में क्या-क्या बदलाव उन्होंने देखे और आने वाले दिनों में किस तरह के बदलाव होने वाले हैं या किस तरह का विजन उनका है भारत के इस अमृत महोत्सव में। हमारे साथ बेहद ही खास मेहमान आज मौजूद हैं इस कड़ी में। हमारे साथ कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौर जी मौजूद हैं, केंद्र में मंत्री रह चुके हैं, भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं, प्रवक्ता हैं, सांसद हैं राजस्थान से। बहुत बहुत स्वागत है DD News पर आपका।
धन्यवाद।
राज्यवर्धन जी, जिस तरह से अमृत महोत्सव काल की हम बात कर रहे हैं, 75 वर्षों में आपने किस तरह से ये बदलाव को देखा? जब से आप सांसद बने और आप जब जनता के बीच जाते हैं तो वो कौन से बदलाव हैं या 75 वर्षों में क्या रहा आज़ादी के इस अमृत महोत्सव में?
मैं उन वर्षों की बात करता हूं जब हमने कॉन्शियसली भारत को जानना शुरू करा। मैं तेईस साल तक भारतीय सेना में रहा हूं और एक साधारण नागरिक के रूप में जीवन जिया है। एक खिलाड़ी के रूप में भी मैंने देखा है कि इस तरह से सहायता चाहिए होती थी लेकिन नहीं मिलती थी, और एक आम नागरिक के रूप में भी मैंने देखा है, सेना में भी मैंने देखा है कि देश की जो सरकार होती थी उनका किस तरह का रवैया रहता था, इनडिफरेंट रहते थे। सबको पता था कि बात बहुत बड़ी-बड़ी करते हैं लेकिन काम नहीं होता। अगर देश के मान सम्मान की बात करें तो कहाँ हम सब लोग हमारे को हमारे ऊपर प्रश्न चिन्ह लगाते थे। हाँ, हमारा कल्चर बहुत स्ट्रांग था, लेकिन Bharat Bharat as a nation, एक राष्ट्र के रूप में वो रुतबा नहीं था जितना होना चाहिए। हम सब जान चाहते थे कि हमारा रुतबा और हो, लेकिन नहीं होता था। देश के अंदर पोटेंशियल बहुत ज़बरदस्त है, था भी, लेकिन उसको इस्तेमाल करने का जो सरकार का दायित्व रहता है वो नहीं होता था पूरा। गरीबी हटाओ नारे लगते थे लेकिन कोई काम नहीं होता था। गरीबों के घर बनाने के नारे लगते थे लेकिन काम नहीं होता था। आप आंकड़े देखिए 2014 से पहले के और 2014 के बाद के, वो आंकड़े साफ आपको बतला देंगे कितना ज़बरदस्त रूप से काम हुआ। एक एक क्षेत्र के अंदर, चाहे सड़क ले लीजिए, चाहे बिजली ले लीजिए, चाहे पानी घरों तक पहुंचाना ले लीजिए, चाहे शौचालय ले, ले लीजिए, चाहे एम्स ले लीजिए, आईआईटी ले लीजिए, सैन्य शक्ति को बढ़ावा देने की बात देख लीजिए, औरों पे देख लीजिए, आप एक एक चीज देख लीजिए, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट देख लीजिए, आत्मनिर्भरता पे देख लीजिए, वैक्सीनेशन देख लीजिए। अभी तक हम वैक्सीनेशन सिर्फ दूसरे देशों से मांगते थे और कई सालों बाद अब हम खुद का बना रहे। एक एक चीज आप देखेंगे उसमें आपको एक बहुत बड़ा अंतर नजर आएगा। और मुझे लगता है ये अंतर इस वजह से आया, एक हमारी विचारधारा अंत्योदय की, कि अगर हम हमें सेवा भाव का मौका मिला है तो अंत्योदय होना चाहिए, अंतिम व्यक्ति का उदय होना चाहिए, जिसको आज तक दलित, महिला, पिछड़ा वर्ग, जिसको आज तक कुछ नहीं मिला, उसे हम कैसे मजबूत बना सके, नौजवानों को हम कैसे मजबूत बना सके। दूसरा, प्रधानमंत्री मोदी जी 2014 में जैसे ही प्रधानमंत्री बने, उन्होंने कहा मैं सत्ता के लिए नहीं, मैं सेवा के लिए आया हूं। ये मानसिकता जो है, वो जो पॉलिटिक्स की जो मानसिकता है, वो पूरी उन्होंने बदल दी। जो वीआईपी कल्चर वो बदल दिया। भारत की सरकार दिल्ली से बाहर नहीं जाती थी, आज भारत की सरकार के सारे कार्यक्रम देश के कोने-कोने में होते हैं। देश, देश के जो मंत्री हैं वो कोने-कोने में जा रहे हैं। फोकस्ड अप्रोच से काम हो रहा है। कम्युनिटी पार्टिसिपेशन प्रधानमंत्री ने शुरू कर दिया है। जो कहते हैं ना वो कि सबका प्रयास, सब, सबका साथ, ठीक है, सबका साथ तो हमारा, सबका साथ, सबका विश्वास, लेकिन सबका प्रयास, तो हर योजना के अंदर कम्युनिटी पार्टिसिपेशन शुरू हो गया है।
साथ।
ये सारे मुख्य तौर से कारण हैं। और आज आप देखिए हर तरह से योजनाएं घर घर तक पहुंच रही हैं और देश विदेश में भारत का मान सम्मान हो रहा है, सैन्य शक्ति मजबूत हो रही है। ऐसे संकल्प, और हमारे जो चुनाव के समय हम नारे नहीं देते, घोषणा पत्र भी नहीं होता, एक संकल्प पत्र होता है। और संकल्प पत्र जब होता है तो ये खुद का एक आत्मसंकल्प हो जाता है।
ठीक है। राज्यवर्धन जी, आपने एक बड़ी बात अभी कही, मानसिकता। तो आपको लगता है कि 75 वर्षों में कोई एक अलग तरीके की मानसिकता थी देश में जिसमें बदलाव आया है और अब वाकई में मानसिकता लोगों के साथ जुड़ाव की हो गई है, तो क्या बदलाव वो देख रहे हैं आप?
अलग-अलग आप वर्ग को देखेंगे तो अलग-अलग मानसिकता थी। आम जनता के अंदर ये मानसिकता थी कि चलिए इस बार देख लेते हैं पाँच साल इनको, फिर परेशान हो जाते थे, फिर लगता था चलो किसी दूसरे को देख लेते हैं, फिर पाँच साल तक वही हाल रहता था, फिर लगता था हो सकता है पाँच साल में सुधर गए हों तो फिर एक बार देख लेते हैं, फिर लगता था अच्छा मिक्स करके देख लेते हैं। तो जनता तो लाचार हो चुकी थी, कोई ऑप्शन नहीं था। एक, एक शानदार एक अवसर मिला है इस देश को मजबूत करने का, और जो हमने सपने देखे थे उन सपनों को पूरा करना है, राष्ट्र को मजबूत करना है, राष्ट्र के लिए जीना है, देश सबसे पहले। ये जो मानसिकता है ये कितना बड़ा अंतर ले आती है।
तो मतलब आपका, आपको ऐसा लग रहा है कि अब वाकई में जो पहले भ्रष्टाचार के आरोप लगते थे, घोटालों की बातें होती थी, वो तमाम चीज़ों में चेंज हुआ है। लेकिन क्योंकि आप राजस्थान से आते हैं, खेलों से आपका जुड़ाव रहा है और ख़ासकर सेना से जुड़ाव रहा है, इन तीनों ही मुद्दों को आप इस तरह कैसे देखते हैं? आठ साल में क्या इस फील्ड में, क्योंकि राजस्थान इन सब चीज़ों के लिए भी काफ़ी उनका जुड़ाव दिखाई देता है वहाँ के लोगों का, वो मुद्दे भी अब लगता है कि जनता के एड्रेस होने लगे हैं, सेना का हो या फिर कि महिलाओं का हो।
देखिए, जहां तक केंद्र सरकार की बात है, वन रैंक वन पेंशन, आप सेना की आपने बात करी है, सालों साल से, दशकों से ये ये सेना की डिमांड थी कि वन रैंक वन पेंशन होना चाहिए, लेकिन कोई उसके ऊपर जिक्र तक नहीं हुआ है, कोई चर्चा तक नहीं हुई। लेकिन 2014 में जैसे ही प्रधानमंत्री जी ने एक रैली में कहा कि मैं वन रैंक वन पेंशन लेकर आऊंगा, तो कांग्रेस सरकार ने, सरकार में थी, 500 करोड़ दे दिया। 500 करोड़ बांटोगे तो 26-26 रुपए आएंगे सब लोगों के पास में। ये वन रैंक वन पेंशन होती है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने आते ही उसके ऊपर गहन चिंतन करवा के कि कितना होना चाहिए, कैसे होना चाहिए। और आप देखिए, अब गांव के अंदर जो पूर्व सैनिक हैं उनको सम्मान के साथ वन रैंक वन पेंशन मिल रहा है। आप इंफ्रास्ट्रक्चर देखिए, जो सरहद के ऊपर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर चार गुना ज्यादा पैसा खर्च हो रहा है आज। इनके तो यूपीए सरकार के जो रक्षा मंत्री थे उन्होंने तो सदन में कहा है, पार्लियामेंट में कहा है कि हम सरहद के ऊपर सड़क और पुलिये इसलिए नहीं बनाते ताकि दुश्मन इसका इस्तेमाल नहीं कर ले। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा हम सरहद के ऊपर सड़कें और पुलिये इसलिए बना रहे हैं ताकि हमारी सेना इसका इस्तेमाल करे। अब देखिए कितना बड़ा अंतर है। एक दशक दस साल तक यूपीए के कार्यकाल के अंदर एक भी एडवांस्ड एमुनेशन वेपन सिस्टम नहीं आया भारत के अंदर, एक भी कोई हवाई जहाज नहीं आया, कोई तोप नहीं आई, कोई सेना का बड़ा इक्विपमेंट नहीं आया, क्योंकि उनके दिमाग में यह रहता था कि हमें इसमें कैसे फायदा हो, जब तक हमें फायदा नहीं होगा हम आगे क्यों बढ़े।
हम्म।
लेकिन सेना को तो जरूरत थी, हम पिछड़े पिछड़े पिछड़ते जा रहे थे अपने दुश्मनों के जो हमारे आसपास जो हैं, हम उनके साथ मुकाबला करने में हम पिछड़ते जा रहे थे। वे प्रधानमंत्री मोदी जी के आते ही रडार सिस्टम्स आए, तोप आई, रफेल आए, सब कुछ, और उसमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भी हो रहा है। उसमें उनका साठ या सत्तर परसेंट कुछ जो निवेश होना है वो भी भारत के अंदर हो रहा है, उससे नौकरियां मिलेंगी यहाँ पर, हमारी भारत की इंडस्ट्री मजबूत होगी। और ये भाजपा का तो ये मुझे लगता है ये हमारी तो फिलॉसफी रही है कि सेना को मजबूत करना। अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय जब वो प्रधानमंत्री थे तब ये शुरू हुआ कि जो अगर कोई सैनिक सरहद पे या कोई ऐसी जगह उसका देहांत हो जाए तो उसकी अंत्येष्टि वापस गांव में आकर होगी, नहीं तो उससे पहले वहीं हो जाती थी, वापस गांव नहीं आता था पार्थिव शरीर।
उन्होंने शुरू करा।
हम्म।
तो इस तरह से हमारी विचारधारा रही है देश को मजबूत करने की। आज पूरे भारत के अंदर पानी, पीने का पानी सप्लाई, जो मोदी जी की योजना है कि मैं घर घर तक पीने का पानी पहुंचाऊंगा, उसमें पैसा भी दे रही है केंद्र सरकार। छब्बीस हजार करोड़ रुपए दे चुकी है राजस्थान को केंद्र सरकार।
हम्म।
उस छब्बीस हजार करोड़ में से मात्र चार हजार करोड़ राजस्थान खर्चा सरकार ने खर्च करे। पूरे देश में आज सबसे आखिरी पायदान पर राजस्थान का नंबर है पीने का पानी पहुंचाने में।
हम्म।
दुष्कर्म में सबसे पहले है, दलितों के ऊपर अत्याचार में पहले पांच में है। लेकिन राजस्थान के ऊपर कहाँ इनका फोकस है? इनका फोकस है अपनी कुर्सी संभालने का।
हम्म। हम्म। राज्यवर्धन जी, क्योंकि आपने ये बात कही तो ये भी मानसिकता में अंतर दिखाई दे रहा है कि जहां जहां अभी भी वो पुरानी सरकार या पुरानी पार्टी के साथ जुड़ाव सरकार का दिखाई दे रहा है, वहां वहां अभी भी ये चीजें दिख रही हैं, क्योंकि आपने राजस्थान का जिक्र किया।
कांग्रेस की तो मानसिकता ही है, उनके काम करने का तरीका ही है।
हम्म।
वो निकलते कब है बाहर सेवा भाव के लिए? कोरोना काल के अंदर पूरे देश के अंदर, अब अगर राजस्थान की अगर आप बात करें तो वहां पे सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ही सेवा करते हुए दिख रहे थे।
हम्म।
क्योंकि हम जब चुनाव में जाते हैं तो हम जीरो से शुरू करते हैं और वो गर्व से बोलते हैं हम जीरो से नहीं शुरू करते, हम तो पैंतीस प्रतिशत से शुरू करते हैं। वो पैंतीस प्रतिशत क्या है उनसे पूछिए कभी। वो उनका वोट बैंक है। अपना जन्मसिद्ध अधिकार मानते हैं उन लोगों के ऊपर कि काम उनके लिए कुछ मत करो, लेकिन एक भय का वातावरण बना के रखो तो ये वोट बैंक आपके पास रहेगा।
हम्म।
वो जिसको वोट बैंक मानते थे उनके लिए सत्तर वर्षों के बाद में प्रधानमंत्री मोदी जी हैं जिन्होंने ट्रिपल तलाक हटाई और इतने बड़े वर्ग को एक सम्मान दिया।
हम्म। हम्म।
तो आप देखिए जो ओबीसी हैं उनके लिए ओबीसी का हमने पूरा का पूरा एक इंस्टीट्यूशन तैयार कर दिया है अभी।
ठीक है, मैं दो चीज़ें और आपसे बस जानना चाहूँगी। एक ये कि जिस बारे में सबसे ज़्यादा इस वक्त बात हो रही है कि जो इतने सालों से हमारे स्वतंत्रता सेनानी थे उनके बारे में अब बात हो रही है, जिनके बारे में पढ़ाया भी नहीं जाता था, जिनके बारे में हमारी आज की जनरेशन को नहीं पता था, आपको लगता है कि वो एक कमी रह गई थी जो कमी अब पूरी हो रही है, उनके बारे में लोगों को पता लग रहा है?
देखिए, अंग्रेज चले गए थे लेकिन अंग्रेजी मानसिकता छोड़ के गए थे। अंग्रेजी मानसिकता वो नहीं है अंग्रेजी बोलना, ये गलत मत समझिए, ये लोगों को भड़काने में लगे रहते हैं।
हम्म।
अंग्रेजी बोलना अंग्रेजी मानसिकता नहीं होती, अंग्रेजों की तरह सोचना अंग्रेजी मानसिकता होती है। और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जब आज़ाद हुआ भारत तो आज़ाद हिंद फौज जिस जिसने हथियार उठाए भारत को आज़ाद करने के लिए, उनको तो बिल्कुल भुला दिया गया।
और ऐसा इतिहास में ऐसा कुछ लिख दिया गया कि बस एक आध परिवार था जिसकी वजह से आज़ादी मिली, तो अब उस, उस परिवार को तो जन्म सिद्ध अधिकार हो गया पूरे देश के ऊपर राज करने का, चाहे उनको आता हो या नहीं आता हो, चाहे लीटर हो या किलो हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये जो मानसिकता है, ये अंग्रेजी मानसिकता। बहुत से ऐसे परिवार थे जिन्होंने इस देश को आज़ाद कराने के लिए अपना, अपना परिवार का, अपना खुद का बलिदान दिया, आज उनको सबको याद करा जा रहा है।
हम्म।
बहुत से लीडर्स थे, ऐसे पराक्रमी लीडर थे, इतने इंस्पिरेशनल लीडर्स थे, उन्हें सबको याद करा जा रहा है, उनको सही इज्जत दी जा रही है।
हम्म।
सरदार वल्लभ भाई पटेल देखिए, मतलब 500 से ज़्यादा विरासतें थी पूरे भारत के अंदर, उन सबको एक करा बिना गोली फायर करे हुए। <laughs> और नेहरू जी ने जो जिम्मेदारी ली थी कश्मीर की, एक अकेले कश्मीर की उन्होंने जिम्मेदारी ली थी, और वो तो बस हाथ से निकलते निकलते बचा है, झंडा ही दूसरा दे रखा था, पासपोर्ट लेके जाना पड़ता था वहां पर।
हम्म। हम्म।
तो ये जो मानसिकता थी, ये वो अंग्रेजी हुकूमत वाली मानसिकता कुछ लोगों में अभी तक थी।
ठीक है। अंत में चलते चलते राज्यवर्धन जी, जानना चाहूँगी कि ये जो आज़ादी का अमृत महोत्सव है, एक जनप्रतिनिधि के नाते आपका इसमें क्या योगदान है और आप इसको कैसे मना रहे हैं?
प्रधानमंत्री मोदी जी ने यही तो आह्वान करा है कि सिर्फ सरकार नहीं, इसमें देश का हर नागरिक कुछ भी करता हो, हर नागरिक को ये एक संकल्प लेना चाहिए कि अगले 25 वर्ष में मैं अपने भारत को कैसा बनता देखना चाहता हूं और उसमें मेरा क्या योगदान होगा। तो यकीनन पूरे तौर पर भारत उन शानदार राष्ट्रों में से हो जाएगा जो हम अपने सपनों में हमेशा भारत को देखते हैं।
हम्म।
आप आर्थिक रूप से देख लीजिए, जिस देश ने हमारे ऊपर 200 साल तक राज करा, उसको हमने 70-75 वर्ष के अंदर पिछाड़ दिया।
हम्म।
आज हम पांचवें स्थान पे हैं और ब्रिटेन हमारे से पीछे है।
हम्म।
2000 आकलन है कि 2029 तक भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया के अंदर तीसरे स्थान पर होगी।
हम्म।
जब अर्थव्यवस्था पूरे देश की बढ़ती है तो हम सबका जीवन स्तर और सुधर जाता है, हम सबका आत्मसम्मान बढ़ जाता है, और जो ईज ऑफ लिविंग होती है, हर व्यक्ति की ईज ऑफ लिविंग होता है, जीने का तरीका आसान हो जाता है, उससे फिर हम अपने जीवन में और अच्छा काम कर सकते हैं। तो सबका योगदान तो प्रधानमंत्री जी शुरू से कहते आ रहे हैं। और जैसे मैंने शुरू में कहा था कि उनकी हर स्कीम, हर योजना के अंदर ये होता है कि कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, सबका प्रयास होना चाहिए।
हम्म।
तो देश के निर्माण में भी सबका प्रयास चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया राज्यवर्धन जी। तो आ, मानसिकता में जो बदलाव आया है और इसके अलावा उन भारतीयों को उनका हक अब देने की कोशिश हो रही है जो इतने समय से अपने हकों के लिए लड़ते रहे थे लेकिन वंचित रहे थे। कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौर जी, बहुत बहुत शुक्रिया जनप्रतिनिधि के तौर पर हमसे बात करने के लिए।